हाई बच्चो, हेलो एब्रिमान, इस याओ फेवरेट D-square और मैं बताने वाले एक बड़ा इंपॉर्टन्ड अनालिसिस, जैसे कि आपको बता हाली में हुए थे जेए एक्जाम्स और NTA ने 6 अक्टूबर को एक बम फोड़ा था नीट आस्परेंज पे, एक नया स्लेब बस निकाल के कि उसमें कॉक्रोच भी आना है, फ्रॉक भी आना है, सब कुछ आना है, तो अब बच्चो का एक सवाल था कि माम, नहीं NTA फॉलो करें या पुरानी NTA और जो डिलीटिट पार्ट है, वहां से हमारे अब क्वेशन्स आएंगे या नहीं आएंगे, तो आई इन दो NTA ने साबित कर दिया है, कि उनका वचन ही शासन है बच्चो, यानि कि जो वो बोलते हैं, वो वहीं फॉलो करते हैं, तो थैक है, दूसरी चीज, नहीं NTA फॉलो करें या पुरानी, तो इसके लिए आपको नहीं NTA फॉलो करनी है, बट कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं, जो फिर बट जो टॉपिक्स नहीं है, अफकॉस उसके लिए आपको PDFs टॉप्लोट करनी होगी, तो ये दो इंपोर्टन अपडेट्स है, on the basis of J exam, पेपर जाधा तफ नहीं आ रहे हैं, I think that's a very good news for you all, ठीक है, all the best and do follow us on our Telegram channel for 60 days challenge.